नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट और दोस्त काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका Bollywood Gupshup में। वैसे तो आपको एंटरटेन करने का कोई मौका हम जाने नहीं देते, चाहे वो किसी के ब्रेकअप की खबरें देना हो या फिर किसी की शादी की, हम सबसे आपको रूबरू कराते हैं। और आज भी बी टाउन की कई ऐसी खबरें हम लेकर आए हैं जो आपको पूरी तरह से तरोताजा कर देगी। क्यों सही कहा ना, जब लाइफ में इतना स्ट्रेस है तो थोड़ी देर की हंसी खुशी भी जरूरी है और थोड़ा मसाला भी। तो चलिए देर किस बात की, हो जाइए तैयार मसालेदार गॉसिप्स के लिए। Bigg Boss fame TV actress Heena Khan हाल ही में अपने बॉयफ्रेंड रॉकी के साथ मालदीव पहुंची हैं और छुट्टियां मना रही हैं। Social Media पर एक्टिव रहने वाली heena khan मालदीव से अपनी कई तस्वीरें शेयर कर चुकी हैं। उन्होंने सी प्लेन के साथ समंदर किनारे पूल में मस्ती करते हुए तमाम तस्वीरें शेयर की। अब उन्होंने स्विम सूट से अपनी कुछ तस्वीरें शेयर की है। तस्वीरों में हिना एक्सपोजिंग स्विम सूट पहने नजर आ रही हैं। उन्होंने ब्राउन कलर का हैट लगाया है और सनग्लासेस लगाए हैं। खुले बालों में उन्होंने समंदर किनारे तस्वीरें खिंचवाई, जिन्हें 4 लाख से ज्यादा बार लाइक किया जा चुका है। इन तस्वीरों को फैन पेजों पर भी शेयर किया, किया जा चुका है। हालांकि कुछ यूजर्स ने कमेंट किया है और कुछ यूजर्स को हिना का आउटफिट खासा रास नहीं आ रहा। एक यूजर ने कमेंट बॉक्स में लिखा, मैम कुछ तो शर्म करो, जबकि एक अन्य यूजर को ये पसंद आया और उन्होंने आंख मारने वाली इमोजी बनाई है। बॉलीवुड एक्टर tiger shroff जल्द ही फिल्म Heropanti-2 में नजर आने वाले हैं। इस फिल्म के रिलीज होने की घोषणा पिछले साल फरवरी के महीने में हुई थी। इस फिल्म को लेकर टाइगर बेहद उत्साहित है। बताया जा रहा है कि ये फिल्म 3 दिसंबर 2021 को रिलीज हो सकती है। इसी बीच tiger shroff और उनकी बहन कृष्णा श्रॉफ की एक फोटो Social Media पर तेजी के साथ वायरल हो रही है। इस फोटो में कृष्णा ने टाइगर को अपने कंधों पर उठा रखा है। कृष्णा श्रॉफ ने इस फोटो को अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर शेयर किया। इस फोटो में कृष्णा टाइगर को अपने कंधों पर बैठाती हुई नजर आ रही हैं। वहीं टाइगर भी जबरदस्त पोज देते हुए नजर आ रही हैं। फोटो शेयर करते हुए कृष्णा ने लिखा, मैं हमेशा उसे इसी तरह अपने कंधों पर बैठकर रखना चाहती हूं। बता दें कि कृष्णा और टाइगर एक दूसरे से बेहद प्यार करते हैं और समय-समय पर पापा जैकी श्रॉफ को प्राउड फील कराते रहते हैं। इंडियन आइडल 12 के मंच पर बॉलीवुड के दिवंगत एक्टर Rishi Kapoor को स्पेशल ट्रिब्यूट दिया जाएगा। इस एपिसोड में Rishi Kapoor की वाइफ नीतू कपूर भी शामिल होंगी। हाल ही में रिलीज हुए प्रोमो वीडियो में नीतू Rishi Kapoor के गानों पर जमकर एंजॉय करती नजर आ रही हैं। वहीं शो की होस्ट यानी कि neha kakkar को इन्होंने शगुन के रूप में तोहफा भी दिया है। दरअसल Rishi Kapoor के निधन के बाद ये पहला मौका था जब नीतू किसी रियलिटी शो में शामिल हुई। इस दौरान उन्होंने Rishi Kapoor से जुड़ी यादें भी दर्शकों के साथ शेयर की। चूंकि नीतू पहली बार neha kakkar से मिली हैं तो उन्होंने नेहा को शगुन के रूप में उपहार भी दिया। इस पर नेहा की आंखों में आंसू भर आए। नेहा ने नीतू को काला टीका लगाया और उनके पैर छुए। ये वीडियो अब देखते ही देखते वायरल होने लगा है। यानी कहा जा सकता है कि अगला एपिसोड जो है पूरी तरह से इमोशनल होने वाला है। बॉलीवुड एक्टर रणवीर सिंह और उनकी पत्नी Deepika पादुकोण लंबे समय से एक दूसरे के साथ फिल्म में नजर नहीं आए हैं, लेकिन इससे उनकी पॉपुलैरिटी में कोई कमी नहीं आई है। हाल ही में रणवीर सिंह ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर Deepika के साथ बेहद रोमांटिक तस्वीर शेयर की। ये तस्वीर अब Social Media पर जमकर वायरल हो रही है। रणवीर ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट में तीन फोटो शेयर की हैं। पहली फोटो में वो Deepika की आंखों में देख रहे हैं। इस फोटो में Deepika भी रणवीर को हॉट लुक देती हुई नजर आ रही हैं। वहीं दूसरी ओर तीसरी फोटो में रणवीर Deepika के साथ उनके कुछ करीबी दोस्त भी हैं। फोटोज देखकर ये साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि रणवीर और Deepika अपकमिंग फिल्म के बारे में चर्चा कर रहे हैं। इस फोटो पर Deepika ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। Deepika ने लिखा, टू हैंडसम। इसके साथ ही Deepika ने लव स्ट्रेक इमोजी भी पेस्ट की है। Deepika की रणवीर की ये फोटो अब Social Media पर जमकर वायरल हो रही है। वहीं फैंस भी जबरदस्त रिएक्शन देते हुए नजर आ रहे हैं। एक यूजर ने लिखा, इस जोड़ी को किसी की नजर न लगे। वहीं एक और यूजर ने लिखा, बेहद रोमांटिक जोड़ी। Nawazuddin Siddiqui अपनी आने वाली फिल्मों को लेकर एकदम तैयार हैं। वो अक्सर अपनी आने वाली फिल्म के शूटिंग सेट से कई फोटो शेयर करते रहते हैं। ऐसा ही कुछ एक बार फिर देखने को मिल रहा है। हाल ही में उन्होंने एक नया वीडियो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किया, जिसमें एक्टर अपने आने वाले नए गाने की सूचना देते हुए नजर आए। उन्होंने वीडियो शेयर करने के साथ लिखा, ये नई म्यूजिक एल्बम 27 मार्च को रिलीज की जाएगी। नवाजुद्दीन ने Social Media पर पहली बार रील बनाकर शेयर किया है, जिसमें वो अपने आने वाले नए गाने का डायलॉग बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने वीडियो के साथ कैप्शन में लिखा, ये सूरज से भी कह दो, मेरा इंस्टाग्राम पर पहला रील, पूरा गाना 27 मार्च को रिलीज हो रहा है, तब तक आप इस साउंड पर रील बनाएं और कुछ बेस्ट रील को मैं अपनी स्टोरी में शेयर करूंगा। इससे पहले Nawazuddin Siddiqui ने एक पोस्ट शेयर करके बताया था कि वो जल्द ही म्यूजिक वीडियो में डेब्यू करने जा रहे हैं। वर्क फ्रंट की बात करें तो Nawazuddin Siddiqui जल्द ही अपनी म्यूजिक वीडियो बारिश की जाए में नजर आने वाले हैं। और बॉलीवुड की खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए News World India.